हाई फ्रेंड्स ये बटेर के अंडे हैं और इस पॉलिथिन में भी अंडे अज जमा हुए हैं जो मेरे फार्म पे बटेर पाले गए हैं ये उन्ही के अंडे हैं फ्रेंड्स घार पर इनकुबेटर कैसे बनाए उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं और उपर आई यह शोचना है कि यह फेक वीडियो है यानि फेक इंकुबेटर है friends बता दूँ कि मेरी किसी भी वीडियो में कोई भी आइडिया फेक नहीं होता मैं फेक शेयर नहीं करता हूँ पूरी तरह से आपका सपोर्ट करता हूँ और इसी विचार से मैंने यह चैनल बनाया है कि मैं आपका जितना भी हो सके चैनल के मादें से सपोर्ट कर सकूँ इसलिए इस वीडियो में आज मैं रिविल करूंगा कि इस इंकुबेटर से अंडो से बच्चे निकलते हैं या नहीं आप देख लें इस बॉक्स में भी हीटिंग के लिए बलब लगा है एरफलो के लिए फैन और नमी के लिए एक पॉट में पानी रखा हुआ है अब मैं अंदर की तरफ कैमरा ले जाता हूँ अब यहाँ आप खुद देख लें कुछ अंडो से बच्चे निकल चुके हैं मगर कुछ वीवर्स यहाँ भी यह बात सोच सकते हैं कि इन बच्चों को किसी और इंकुबेटर से निकाल कर मैंने फेक वीडियो बनाने के लिए इसमें रख दिया होगा इसलिए फूडते हुए अंडो को भी मैं दिखाना चाहूँगा इस अंडे को आप ध्यान से देखें या अभी भी अंडा हैचिंग मोड में है यानि अभी भी फूड रहा है फ्रेंड्स अगर या इंकुबेटर फेक होता तो इतने सारे अंडो को इसमें रखने का मैं रिस्क बिल्कुल नहीं लेता लेकिन फ्रेंड्स से एक बात और बता दू जब मेरे पास अंडे अधिक हो जाते हैं तो मैं एक बड़ा वाला इंकुबेटर भी इस्तमाल करता हूँ क्योंकि इस इंकुबेटर में उतने अंडे नहीं आ सकते उस इंकुबेटर को भी आगे वीडियो में में दिखाने वाला हूँ क्योंकि बड़े इंकुबेटर के लिए पावर सप्लाई का भी ध्यान रखना पड़ता है मैं उस इंकुबेटर को भी दिखाऊंगा वे इस इंककुबेटर के अंदर जो आप बड़े हंडे देख रहा होग और प्रेंड़ या इंककुबेटर पिछली वीडियो वाला ही है आप लिए इंककुबेटर डेयल में प्रेंड़ या बटेर का अंदर आप हिवी हैचिंग प्रोसेस में है आप देख लिजेंग प्रेंड्स या इनको बेटर पिछली वीडियो वाला ही है अंडे जब अधिक हो जाते हैं तो मैं यह बड़ा वला इनको वेटर इस्तमाल करता हूं इसे आप देख लें आखर में मेरे चानल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है फ्रेंड्स इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि चानल को सब्सक्राइब करें और जो भी वीवर्स बिजनेस के विचार से या प्रोफेस्नली इस काम में आगे बढ़ना चाहते हैं तो मे और मेरी टीम के तरफ से उन्हें अलग से समय दिया जाएगा उन्हें गाइड किया जाएगा थैंक यू फ्रेंड्स